शंकरन पिल्ले वो बार में बैट कर शराब पी रहे थे और हर दिन वो अपने काम पर देरी से पहुँशते थे बहुस आग बबूला हो गया, आप निकाले जा चुके हैं मुझे उमीद है कि आने वाले इस साल में आप सब लोग इस बुन्यादी पहलू पर गौर करेंगे आप सचेतन रूप से ये निर्नाए कर सकते हैं कि मैं कैसे रहूंगा इस धर्ती पर एक इनसान के रूप में केवल आप ही हैं जो ऐसा करने में सक्षम है आईए इसे संभव बनाएं तो सद्गुरू ये साल समाप्त होने वाला है मैं अपने अगले साल के लिए क्या प्लान करूँ मैं चाहता हूँ कि आप इस पर विचार करें देखिए मैं अभी जो कहने जा रहा हूँ उसमें आपका जबरदस फायदा है आप बहुत लंबा जीएंगे वो ये है कि मैं चाहता हूँ कि आप 24 घंटे को एक साल मान कर चलें तो अब जब आप सोने जाएंगे तो वो भी एक महानुत्सव होगा हर दिन क्योंकि आप हर दिन को एक साल की तरह ले रहे हैं ये समय का एक चक्र है ये पक्का है शायद मैं नहीं जानता है चीटी या खेंचुआ या कोई और हो सकता है कोरोना भी तो ये वाइरस जो भी है संभवत है ये 24 घंटे को एक साल गिन रहा है और भी कई जीवन रूप इसी तरह से जीवन का अनुभव करते होंगे जैसे की लोग कुटे के लिए कहते हैं की कुटे का एक साल इंसान का दस साल है या इंसान के दस साल कुटे का एक साल है जो भी गणनाएं हमारे पास है तो मैं चाहूंगा कि आप हर दिन को एक साल के रूप में गिने, बड़ा उत्सव होगा हर दिन आपको नए साल के दिन जैसा महतुपूर्ण क्यों नहीं लगता, मैं बस आपसे यही पूछना चाह रहा हूँ हर दिन जो पूरी दुनिया में इतने शांदार तरीके से शुरू होता है, एक भविस सूर्योदय होता है वैसे बहुत कम लोग ही इसे देखते हैं, बाकी लोग अपने फोन स्क्रीन पर देखते हैं इसका एक फायदा यह है कि जब आप चाहें, आपके फोन में सूर्योदय हो जाता है तो जब हर रोज सुभा इतनी शांदार घटना घट रही है तो फिर ये एक नई शुरुवात क्यों नहीं है? हर दिन एक नई शुरुवात है सद्गुरु आप बिगाड रहे हैं, हमेंक उत्सव की तैयारी कर रहे थे और आप इसे बिगाड रहे हैं नहीं, मैं कहा रहा हूँ कि पहली जन्वरी भी वही चीज है ये भी उत्सव मनाने के लायक है लेकिन मैं कहा रहा हूँ हर दिन जो इतने भवे तरीके से शुरू होता है वो उत्सव मनाने के योग है प्रॉब्लम सिर्व ये है कि आपका दिमागी चक्रे स्थिती में है कि इसे बहुत सारा स्पोर्ट, तैयारियां और भी बहुत सारी चीजों की जरूरत पड़ती है तो ये हुआ शंकरन पिल्ले ने ऐसे ही एक सत्संग में भाग लिया और उन्होंने इसे गंभीरता से ले लिया और हर दिन शाम को वो बार में जाकर शराब पीते और हर दिन अपने काम पर देरी से पहुँचते और उनका बॉस बस उनको निकालने ही वाला था वो उनसे तंग आ चुका था, वो उन्हें कितनी बार बोल चुका था लेकिन वो हमेशा एक यह डेढ़ घंटे देरी से ही आते थे और फिर उनका एक दोस्त था जो उनका बार में सहियोगी था नहीं, जब आप मियमित रूप से ऐसी कोई चीज करते हैं तो वो आपके सहियोगी बन जाते हैं नहीं तो वो आपके बस दोस्त होते हैं, ठीक है? लेकिन वो आदमी बिलकुल समय पर आफिस पहुंच रहा था तो शंकरन पिलाई बोले, तुम ये कैसे कर लेते हो? हम दोनों एक ही समय पर घर जाते हैं, हम दोनों एक बराबर शराब पीते हैं लेकिन तुम हमेशा आफिस समय पर पहुंचते हो? तो उनका दोस्त बोला, मैं क्या करता हूँ? देखो, आम तोर पर हम लोग 12 बजे घर जाते हैं, मैं तुरंट सो जाता हूँ फिर मैं रात को दो बजे जाता हूँ, विस्की के एक और शॉट लेकर फिर से सो जाता हूँ चार बजे मैं फिर जाता हूँ, विस्की के दो और शॉट लेता हूँ और फिर सो जाता हूँ और फिर जाकर मैं 8 बजे जटता हूँ और 9 बजे आफिस पहुंच जाता हूँ शंकरन पिले सोचे मुझे भी ऐसा करके देखना चाहिए फिर वो गए और वैसी ही कोशिश की और वो चकित रह गए साड़े आठ उनकी नीन खुली और वो सीधा ओफिस के लिए भागे और साड़े नौ से थोड़ा पहले ही पहुँच गया बहुस आग बबूला हो गया उसने कहा अब बस बहुत हो गया आप निकाले जा चुके हैं उन्होंने कहा क्यों? हर दिन में एक डिड़ घंटा लेट आ रहा था आज तो मैं बस 27 मिनिट ही लेट हूँ 27 मिनिट से तुमारा क्या मतलब है? तुम सोमवार, मंगलवार और बुधवार को कहा थे? तो आप उन सभी 364 या तीन दिन तक कहा थे? और अचानक अब उत्सव मनाने के मूड में हैं हर किसी को खुद से ये सवाल पूछना चाहिए कि ऐसा क्यों है? कि आप इन 364 दिनों तक उत्सव नहीं मना रहे थे केवल एक दिन का आप उत्सव मनाने की कोशिश कर रहे हैं मैं ये कहने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ कि आप कभी खुशी नहीं थे, इस साल आप कभी भी आनंदिती नहीं थे, बलकि मैं ये कह रहा हूँ कि ये बहुत महत तुपून है, क्योंकि जीवन की प्रकृती ऐसी है कि ये लुड़कता जा रहा है, नए साल का मतलब यही है, यही कि ये आपके लिए रुक नहीं रहा है, चाहे आप घर में कैद रहे हों, या ओफिस में कैद रहे हों, या गटर में कैद रहे हों, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता समय बीतता जा रहा है, समय बीत रहा है, यानि जीवन बीत रहा है तो जब जीवन की प्रकृती ऐसी है कि समय एक निरंतर चलती रहने वाली चक्की है समय को देखने का एक अलग तरीका है सबसे महतपून चीज यह है कि माना आपको स्थिर होना, सीखना होगा तो अगर मैं कुछ भी ना करूँ, तो क्या काम चलेगा? आपको वाकई इस पर गौर करने की जरूरत है कि इस पूरे साल आप बिजी थे या सोच में डूबे हुए थे आपको लगता है कि आपके दिमाग में ज्यादा खयाल आ रहे हैं, तो आप बिजी हैं नहीं, आप बिजी नहीं हैं, आप बेकार हो चुके हैं एक अकलमंद विचार पैदा करने के लिए आप 10,000 विचार पैदा कर रहे हैं, यही अक्षमता है एक विचार जिस पर आपको काम करने की जरूरत है, आपको बस इतना ही चाहिए आपको उस तक पहुँचने के लिए 10,000 विचारों की जरूरत क्यों होती है कुल मिलाकर अगर कभी भी आप उस तक पहुँचते हैं, तो यह अयोगिता है इसे बिजी होना मत कहिए, यह बस चिंता मगने रहना है यह सोच में डूबे रहना, अब एक वैश्विक घटना बन गई है क्योंकि लोगों को पता ही नहीं कि कैसे, कैसे बैठें, कैसे सांस लें, खुद को कैसे संभालें क्योंकि शिक्षा व्यवस्था में यह चीज कहीं है ही नहीं उन्होंने आप से कह दिया कि अगर आप प्रोटीन, विटमिन ये खाएंगे, तो आप बहुत अच्छे रहेंगे हर चीज बढ़िया रहेगी आज स्वाभाविक है कि आप जीवित रहेंगे लेकिन अगर इंसान होने की क्षमता को आप सही मायनों में जानना चाहते हैं अगर आप अपनी मानवता को निखारना चाहते हैं अगर आप अपनी जीनियस को प्रकट करना चाहते हैं तो आपको ऐसी जगा की जरूरत है जहां बाहरी चीजें वाकई प्रवेश न कर पाएं अपने भीतर आपको एक जगा चाहिए जहां पर केवल ये हो दुनिया आपके चारो और हो असल में दुनिया आपके चारो और ही होती है ये आपके अंदर नहीं होती लेकिन ज्यादतर लोगों के लिए ये अंदर होती है वो अपनी आखे बंद कर लें तो वो उनको अंदर से पागल कर देगी तो ऐसा इसलिए है क्योंकि कुछ किया ही नहीं गया है ऐसी जटल मशीन पे कोई काम नहीं किया गया है ये मशीन इस धरती की सबसे जटल तकनीक है और इसके बारे में कुछ नहीं किया गया है यहां तक कि लीवर्स खोजने के लिए या अब कीबोर्ड भी नहीं कह सकता टथ स्क्रीन किस से क्या होता है किसी तरह से तो अपनी सुविधा के लिए दुनिया को ठीक करने की कोशिश में हम उस स्थान पर पहुँच रहे हैं जहां हम अपने अस्तित्व के स्तरोत को ही तबाह करने लगे हैं और ये उससे कहीं अधिक खतरनाक है जितना लोग अभी इससे सोच रहे हैं शायद हम प्रत्यक्ष रूप से भागिदार हों या शायद प्रत्यक्ष रूप से भागिदार ना हों लेकिन इस दुनिया की हर वो चीज़ जो इनसानों द्वारा की जाती है और हर वो चीज़ जो हो रही है या जो नहीं हो रही है उसके लिए हम 100% responsible हैं क्योंकि चेतना का मतलब यही होता है और इंसान होने का मतलब भी यही होता है क्योंकि बाकी सभी जीवों की सनरचना इस तरह से है कि वो पहले से ही तय है कि वो क्या है इस धर्ती पर केवल इंसान ही ऐसा है जिसका जीवन तय नहीं है और इसी को बहुत सारे लोग भूगत रहे हैं वो निर्धारित चीजें चाहते हैं यही वज़य है कि वो खुद को किसी दर्शन, किसी विचारधारा, किसी धर्म या किसी मत के साथ जोड़ कर रखते हैं क्योंकि खुद को वो एक सीमा में रखने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन इंसान होने की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि ये पहले से तय नहीं है ये पहले से तय नहीं है यानि ये स्वतंत्र है, इसका मतलब यही है लेकिन स्वतंत्रता एक डरामनी चीज है आप चार दिवारी में रहना चाहते हैं क्योंकि स्वतंतरता डरामनी लगती है लेकिन अंजाने ही हमेशा आप उसी को खोचते रहते हैं और जब वो आती है तो आप डर जाते हैं इस चीज़ को संबोधित किया जाना चाहिए मुझे उम्मीद है कि आने वाले इस साल में आप सभी इस बुनियादी पहलू पर गौर करेंगे आप सुवतंतर होने के लिए, मुक्थ होने के लिए जी रहे हैं या आप जीवन में बस अधिक से अधिक बाधाएं खड़ी करने के लिए जी रहे हैं तो ऐसे समय में या उस मामले में किसी भी समय में एक बुद्धिमान इंसान हर स्थिती को अपने विकास के लिए उप्योग करेगा, एक मूर्ख हर स्थिती को अपने खिलाफ कर लेगा और अपने और अपने आसपास हर किसी के लिए तकलीफ पैदा करेगा. यहां जीवन में बस इतना ही है कि आपका दिमाग जीवन के लिए काम कर रहा है या जीवन के खिलाफ काम कर रहा है तो अगर आपने पूरा साल मूर्खता पूर्ण जिया है और अब अचानक कल सुभा आप एक संकल्प के साख जागेंगे नहीं आपको प्रयास करना होगा लेकिन साथ ही इनसान अपना मन बना सकता है अगर आप इस तरफ जा रहे हैं तो आप अपना मन बना सकते हैं और उस तरफ जा सकते हैं आपके पास ऐसा करने की क्षमता है, मैं बता रहा हूँ, एक इंसान के रूप में इस धर्ती पर केवल आप ही हैं जो ऐसा करने में सक्षम है, बाकी सभी जीव अपने भीतर अस्तित्त द्वारा पहले से तय की गई सीमाव से ही संचालित होते हैं, वो केवल वही कर सकते हैं ज इसका नेड़नय कर सकते हैं कि मैं कैसे रहूंगा, ये कोई छोटा सौभाग्य नहीं है, ये सबसे बड़ा सौभाग्य और स्वतंतरता है, जो की इस धर्ती पर इस जीवन को सौपा गया है, आईए इसे संभव बनाएं